नमस्कार दोस्तों, स्वागत है हमारे YouTube channel में। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 16 मई से 25 मई तुला राशि के महाराशि फल के बारे में। दोस्तों, अब खुश हो जाओ। जी हाँ दोस्तों, क्योंकि हनुमान जी चले आपकी राशि में, और जब ऐसा होता है तो दोस्तों जीवन में चारों तरफ से खुशियाँ की बरसात होने लगती है। जीवन में रोशनी ही रोशनी होने लगती है। यूँ कहें कि दोस्तों सारे जीवन की खुशियाँ एक साथ दिखने लगते हैं। दोस्तों, कलयुग के महावीर बजरंगबली ने अब आपके ऊपर कृपा और दया दृष्टि दिखाने वाले हैं। अब आपके सारे रुके हुए कार्य बड़ी आसानी से पूरे होते हुए अपनी आंखों से देखोगे। आपको अपने आप पर यकीन नहीं होगा कि जो आपके कार्य में बाधाएं आ रहे थे, हर तरह तरह से बड़ी मेहनत के बावजूद भी वह कार्य संपन्न नहीं हो रहा था, तो अब वह भगवान बजरंगबली के आशीर्वाद से पूरे होते जाएंगे। जिससे आपके वह छोटी सी भी काम बनने में बहुत दिक्कत होती थी, वह अब बड़े बड़े से बड़ा काम बहुत आसानी से पूरे होते जाएंगे। और दोस्तों, आपको किन चीज़ों से फ़ायदा होगा, किन चीज़ों से बचना है, आपकी लव लाइफ कैसी रहेगी, करियर कैसा रहेगा, बिजनेस और व्यापार कैसा रहेगा और स्वास्थ्य की महत्वपूर्ण जानकारी इस वीडियो में देंगे। और साथ में बताएंगे कि आपका शुभ रंग और शुभ अंक क्या है। दोस्तों, वीडियो के अंत में हम आपको एक उपाय बताएंगे जिससे आप अपने दिन को अच्छा और बेहतर बना सके। दोस्तों, आपका भी राशि कुंभ है तो इस वीडियो को बिल्कुल भी मिस ना करें और इसे अंत तक जरूर देखें। वीडियो शुरू करने से पहले मेरी आप लोगों से रिक्वेस्ट है, अगर आप हमारे इस चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ में नोटिफिकेशन बेल को दबा दें, जिससे समय समय पर हमारी न्यू वीडियो आप तक सबसे पहले पहुंच सके। तो चलिए दोस्तों, बात करते हैं कि इन दिनों में कलयुग के महावीर बजरंगबली ने आपके ऊपर कैसे कृपा बरसाएंगे। सबसे पहले बात कर लेते हैं चाणक्य नीति ज्ञान के बारे में। दोस्तों, आचार्य चाणक्य जी कहते हैं कि ताकत लोगों को जोड़ने से बनती है, लोगों को तोड़ने से नहीं। ताकत लोगों को जोड़ने से बनती है, लोगों को तोड़ने से नहीं। इसी के साथ जहां पहचान और किस्मत काम न आए वहां पैसा काम आता है। जहां पहचान और किस्मत काम न आए वहां पैसा काम आता है। इसी के साथ जब बात जरूरत की हो तो जुबान सबकी मीठी हो जाती है। जब बात जरूरत की हो तो जुबान सबकी मीठी हो जाती है। जी हाँ दोस्तों, अगर आप हमारे इन बातों पे सहमत हैं तो वीडियो को अभी लाइक जरूर करें। चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, दिन के दूसरे दिन आपको कोई महत्वपूर्ण उपलब्धि आपका इंतजार कर रही है, परंतु सही समय का सही सदुपयोग करना आपकी क्षमता पर निर्भर करता है। महिलाओं के लिए समय विशेष रूप से अनुकूल है। वो अपने व्यक्तित्व तथा प्रोफेशनल गतिविधियों को सुचारू रूप से निर्वाह करेगी। दोस्तों, युवा वर्ग अभी अपनी उपलब्धि को लेकर संतुष्ट रहेंगे। अभी उन्हें और अधिक मेहनत करने की जरूरत है। कोई भी निर्णय तुरंत लेने के प्रयास करें। दोस्तों, ज़्यादा सोच विचार करने से महत्वपूर्ण उपलब्धि हाथ से निकल सकती है।
इसलिए वह कार्य जल्द से जल्द कर लें। दोस्तों, व्यवसाय में संबंधित पब्लिक रिलेशन तथा मीडिया संबंधी कार्य में लाभदायक परिस्थितियाँ बन रही है। कार्यक्षेत्र में सहयोगियों और कर्मचारियों की सलाह पर भी ध्यान दें। उनका अनुभव तथा मेहनत व्यवसाय गतिविधियों को और अधिक बढ़ाएगा। तो पति पत्नी के बीच व्यक्तिगत समस्या को लेकर कुछ मनमुटाव की स्थिति रह सकती है। प्रेम संबंध में एक दूसरे के भावनाओं को सम्मान करना जरूरी है। कोई सुखद और खुशी भरा समाचार मिलेगा, जिसकी वजह से आप खुद को बहुत ही हल्का फुल्का व तनावमुक्त महसूस करेंगे। युवाओं को किसी इंटरव्यू में सफलता मिलने से आत्मविश्वास बढ़ेगा और पूरी ऊर्जा तथा मेहनत से अपने कार्य को अंजाम देंगे। ज्यादा सोच विचार में समय न लगाकर अपने कार्य को भी गति दें। एक खास बात ध्यान रखनी है कि हर किसी पर विश्वास न करें तथा अपनी योजना को क्रियान्वित करने में समय लगाएं। कुछ अनावश्यक खर्चे भी आ सकती है। दोस्तों, आप विश्वास पर टिके हैं तो आप हमेशा ही आगे बढ़ेंगे, लेकिन दोस्तों आप किसी पर भी ज़्यादा विश्वास नहीं करना चाहिए। ज़्यादा विश्वास करना हमेशा खतरनाक साबित होता है। ऐसा इसलिए क्योंकि कई बार लोग आपके इसी विश्वास का फायदा उठाकर ऐसा हमला करते हैं कि आपका बचना मुश्किल हो जाता है। उस वक्त वो ये नहीं देखते हैं कि उनके सामने कौन खड़ा है। इसीलिए दोस्तों, किसी पर विश्वास भी इतना ज़्यादा नहीं करना चाहिए कि आपको नुकसान हो। दोस्तों, व्यवसाय संबंधी गतिविधियों में व्यवस्था बनी रहेगी, नई उपलब्धियां सामने आएगी। ज़्यादा सोच विचार करने में समय व्यर्थ न करें तथा तुरंत निर्णय लें। ऑफिस में चल रही राजनीति से अपने आप को अलग रखें। जीवन साथी तथा परिवार सदस्यों के पूर्ण सहयोग मिलेगा। प्रेम प्रसंगों में नजदीकियां बढ़ेगी। दोस्तों, आपके स्वास्थ्य के बारे में देखा जाए तो त्वचा संबंधी कोई एलर्जी हो सकती है। ज़्यादा भीड़ भाड़ तथा पॉल्यूशन जैसे स्थान पर जाने से परहेज करें। कभी-कभी स्वभाव में चिड़चिड़ापन और तनाव महसूस होगा। आत्म अवलोकन करें तथा अपने स्वास्थ्य के प्रति भी सजग रहें। महिलाएं अपने मान सम्मान के प्रति सजग रहें तथा ससुराल पक्ष के साथ संबंध खराब न होने दें। गुस्से और आवेश जैसी आदतों पर सुधार लाएं। दोस्तों, आप क्रोध कभी नहीं करें। क्रोध ऐसा जहर है जो व्यक्ति को मारता तो नहीं है, लेकिन उसको अपने जैसे विषैला बना देता है। जब आप सोचेंगे भला क्रोध किस व्यक्ति को विषैला कैसे बना सकता है, वो इसलिए क्योंकि अक्सर जब इंसान गुस्से में होता है तो अपना आपा खो बैठता है। सामने वाले को ऐसे शब्द बोल जाता है जो किसी जहर से कम नहीं लगते हैं। आप में से भी ऐसे बहुत से लोग होंगे जिन्हें क्रोध की वजह से बहुत से परेशानियों का सामना करना पड़ा होगा, क्योंकि क्रोध के आवेश में आकर अक्सर इंसान अपने पराये का लिहाज भूल जाता है, जिसके चलते वो अपने सबसे करीबी रिश्ते गंवा बैठता है। दोस्तों, क्रोध कभी भी नहीं करें, इसे दोस्तों आप हमेशा पीछे की ओर चल जाएंगे। इसलिए दोस्तों, क्रोध पे काबू रखेंगे तो आप हमेशा तरक्की और चमत्कारी की करीबी पहुंचेंगे और अनेक से कामयाबी भी हासिल करेंगे।
दोस्तों, कार्यक्षेत्र में व्यवस्था उचित बनी रहेगी। आपको अपने प्रयास तथा परिश्रम के उचित परिणाम भी हासिल होंगे। नौकरी पेशा लोगों को अपने कोई महत्वपूर्ण कारोबार मिल सकता है, परंतु अपने सहयोगियों के साथ व्यवहार उचित बनाकर रखें। पुरानी नकारात्मक बातों को वर्तमान पर हावी न होने दें। ध्यान रखें कि छोटी सी गलतफहमी की वजह से मित्रों अथवा भाइयों के साथ संबंध खराब भी हो सकते हैं। दूसरों की बातों तथा सलाह पर भी ध्यान देना जरूरी है। दोस्तों, आपकी किसी गतिविधि की वजह से समाज में कुछ मानहानि जैसी स्थिति बन सकती है। पड़ोसियों के साथ संबंध खराब न करें और न ही व्यर्थ की गतिविधियों में अपना ध्यान दें। रुपए पैसे के संबंधी लेन देन अभी स्थगित ही रखें तो बेहतर होगा। कार्यस्थल में अभी कुछ दिक्कतें और चुनौतियां बनी रहेगी। इस समय रिस्क संबंधी किसी भी प्रकार की कार्य में समय और पैसा व्यर्थ न करें। दोस्तों, परिवार के साथ किसी धार्मिक अथवा आध्यात्मिक स्थल में जाने का भी प्रोग्राम बनेगा तथा लव पार्टनर के साथ लॉन्ग ड्राइव पर जाना आपको खुशी प्रदान करेगा। अपने ठंड से अपना बचाव रखें। इसमें जोड़ों अथवा घुटनों के दर्द परेशान कर सकते हैं। व्यक्तिगत उलझनों के कारण आप घर परिवार पर अधिक ध्यान नहीं दे पाएंगे, जिसकी वजह से सबकी नाराजगी झेलनी पड़ सकती है। सुकून और शांति बनाए रखने के लिए कुछ समय आध्यात्मिक गतिविधियों अथवा एकांत में जरूर व्यतीत करें। शारीरिक और मानसिक रूप से थकान और कमजोरी महसूस होगी। आज आपका स्वास्थ्य ठीक रहेगा। योगा और मेडिटेशन को अपनी दिनचर्या में शामिल करना जरूरी है। चलिए दोस्तों, आप बात कर लेते हैं आपके उपाय के बारे में।
दोस्तों, समस्त दुखों के मुक्ति के लिए प्रत्येक मंगलवार को हनुमान जी के पूजन में सिंदूर का उपयोग करें। धन वृद्धि के लिए मंगलवार को सुबह बड़ के पेड़ के एक पत्ते को तोड़कर गंगा जल से धोकर हनुमान जी को अर्पित करें। रोजगार के लिए मंगलवार को पान का बीड़ा नियमित से चढ़ाएं। ऐसा करने से नौकरी को प्रमोशन के अवसर भी मिलेंगे और आपके घर में सुख शांति भी बना रहेगा। चलिए दोस्तों, अब बात करते हैं आपका भाग्यशाली रंग और भाग्यशाली अंक क्या है। दोस्तों, आपका भाग्यशाली रंग गुलाबी है और भाग्यशाली अंक छः है। दोस्तों, भगवान श्री राम का आशीर्वाद आपको प्राप्त हो। सच्चे दिल से कमेंट बॉक्स में जय श्री राम जरूर लिखें और वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें। धन्यवाद।
आज आपका स्वास्थ्य ठीक रहेगा। योगा और मेडिटेशन को अपनी दिनचर्या में।